Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है करके, ठीक है। तो चलिए, ब्रेक से पहले हमने सिलेबस को लेके इंट्रोडक्शन पढ़ा था कि आपके सिलेबस में क्या-क्या है CA के लिए, CMA के लिए। लेकिन एक बात बताऊं, जो लोग, किसी ने क्वेश्चन पूछा सर हम CA CMA दोनों कर रहे हैं, तो आपके लिए एक ही पढ़ना है, ठीक है। आप जितना पढ़ोगे वो CA के लिए भी एप्लीकेबल है, CMA के लिए भी एप्लीकेबल है। एक और चीज समझना, मैं बहुत बार ऐसे CA बोल देता हूं तो इसका मतलब CMA वाले को बुरा नहीं मानना है क्या हमारे लिए नहीं बोल रहे, अरे तुम भी तो CA ही हो, cost accountant and chartered accountant, ठीक है। तो जब कॉस्ट अकाउंटेंट बोलूं या चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलूं एक ही बात है। तो CA जब भी मैं बोलता हूं वो जो है वो CA का मतलब कॉस्ट अकाउंटेंट से भी है एंड तुम्हारा चार्टर्ड अकाउंटेंट से भी है। चलिए अब अपन चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ, और सब्जेक्ट की तरफ चलने से पहले मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं। मुझे एक बात बताइए, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि ये सेक्शन ऐसे लिखते हैं, जैसे सेक्शन 15, उसके पास में 3 लिखा हुआ है, उसके बाद में 5 लिखा हुआ है, उसके बाद में डी लिखा हुआ है। मुझे एक बात बताइए, इसको आप रीड कैसे करोगे, इसको रीड कैसे करेंगे, ये क्या है, मतलब इसको रीड कैसे करेंगे, इसको क्या बोलेंगे, सेक्शन बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, हम्म, क्या बोलेंगे इसको? सेक्शन के बाद में जो पास में लिखा हुआ है उसको क्या बोलेंगे, इसको रीड कैसे करेंगे? किसी को फोन पे बताना है कि भाई लिख सेक्शन 15। हम्म, चलिए, तो जैसा कि सब लोगों ने बोला, किसी ने बोला ये सेक्शन है, ये सब सेक्शन है, ये क्लॉज है और ये सब क्लॉज है, सही है? आंसर इज यस। तो जो सबसे पहले लिखा होता है इसको बोला जाता है सेक्शन, इसको बोला जाता है सब सेक्शन, इसको बोला जाता है क्लॉज और इसको बोला जाता है सब क्लॉज करके, ठीक है। Section, sub section, clause and sub clause, section, sub section, clause and sub clause करके, ठीक है। Section, sub section, clause and sub clause. अब एक चीज समझना, हर सेक्शन को ऐसे ही रीड किया जाता है। पहला सेक्शन, उसके साथ में लिखा होगा उसको सब सेक्शन, उसके बाद क्लॉज और सब क्लॉज। तो सेक्शन 15, sub section 3, clause 5, sub clause D. लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर मान लो ये लिखा हुआ है 211, इसको क्या पढ़ा जाएगा? सेक्शन 2 क्लॉज 11 या sub section 11? सेक्शन 2 क्लॉज 11 या सब क्लॉज, क्लॉज 11 या सब सेक्शन 11?
हम्म, किसी ने बोला, श्रेष्ठा ने, कोई बोल रहा है इसको सब सेक्शन 11 बोला जाएगा, कोई बोल रहा है इसको क्लॉज 11 बोला जाएगा। हम्म, सेक्शन 2 क्लॉज और sub section. Right answer is, Hrithik बोल रहा है कि सर सेक्शन 2 एक एक्सेप्शन है। राइट आंसर इज सेक्शन 2 है, जैसे सेक्शन 224 है, सेक्शन 247 है, सेक्शन 2 के बाद मान लो 28 है, इन सबको क्या बोला जाता है पता है? इनको बोला जाता है क्लॉज। यहां पे 211, 224, 247, 228, इसको क्लॉज बोला जाएगा। तो आप मुझे बोलोगे कि कब हमको सेक्शन बोलना है और कब हमको क्लॉज बोलना है, तो एक चीज आप ऐसे याद रखो। देखो अगर मान लो कोई चीज है, जैसे मान लो यहां पे सेक्शन 15 दे रखा है, उसके बाद 1 दे रखा है, 2 दे रखा है, 3 दे रखा है, 4 दे रखा है, और ये आपस में एक दूसरे से अगर इंटरलिंक है, ये दूस-, एक दूसरे से इंटरलिंक है, means there is a section 15(1), उसके बाद 15(2), 15(3), 15(4), ये एक दूसरे से इंटरलिंक है, तो इनको बोला जाता है सब सेक्शन। बट अगर मान लो यहां पे कोई भी एक लिस्ट है जिसका एक दूसरे से कोई भी इंटरलिंकेज नहीं है, एक दूसरे से कोई भी इंटरलिंकेज नहीं है, उसको बोला जाता है क्लॉज। तो एक बात बताओ, सेक्शन 211 है, एक डेफिनेशन दे रखी है करके, ठीक है, उसके बाद 224 डेफिनेशन दे रखी है इनकम की, 247 डेफिनेशन दे रखी है ट्रांसफर की, ये अलग-अलग डेफिनेशन दे रखी है जिनका यहां पे एक दूसरे से कोई लिंकेज नहीं है। There is no connection between definition, एक डेफिनेशन का दूसरी डेफिनेशन से कहीं पे भी कोई भी कनेक्शन नहीं है, तो यहां पे आप इसको बोलोगे क्लॉज। लेकिन जब अगर मान लो एक दूसरे का इंटरलिंक है, 15(1 का 15(2 से इंटरलिंक है, 15(3 से इंटरलिंक है, 15(4 का इंटरलिंक है करके, ठीक है, तो यहां पे बोला जाता है सबसेक्शन। अब आप बोलोगे सर हमको कैसे याद रहेगा करके, ठीक है, इनकम टैक्स में कहां सबसेक्शन है कहां क्लॉज है। देखो कहीं लिखने की जरूरत नहीं है, कहीं लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना करके, करके आप ध्यान रखना, हमारे इनकम टैक्स में एक तो सेक्शन 2 है, एक सेक्शन 10 है और एक सेक्शन 47 है। ये तीन जगह आपको जो भी साथ में लिखा होगा उसको हम क्लॉज बोलेंगे। इन तीन सेक्शन में इसके साथ में जो भी लिखा होगा that will be known as the clause. तो जैसे मान लो 211 है करके, ठीक है, उसको अपन क्लॉज बोलेंगे करके, ठीक है। उसके बाद में सेक्शन 10 है। अब एक बात बताओ, सेक्शन 10 10, जैसे मान लो आपने पढ़ा होगा ग्रेच्युटी एग्जेम्प्ट होती है, तो टेन टेन में ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट होती है, टेन टेन ए में पेंशन एग्जेम्प्ट होती है, टेन टेन डबल ए में आपने फाउंड इंटर में पढ़ा होगा कि लाइक लीव सैलरी एग्जेम्प्ट होती है, लीव सैलरी एग्जेम्प्ट होती है, टेन टेन डी में लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का मैच्योरिटी अमाउंट है वो एग्जेम्प्ट होता है। तो एक लिस्ट दे रखी है कि ये ये इनकम एग्जेम्प्ट है, इसका एक दूसरे से कोई लिंकेज नहीं है, तो टेन में भी क्लॉज बोला जाएगा और सेक्शन 47 के साथ में जो दे रखा है उसको भी क्लॉज बोला जाएगा। तो आप इतना एक बेसिक ध्यान रखना कि सेक्शन 2 है, सेक्शन 10 है एंड सेक्शन 47 है, ये तीन जगह ऐसी है जहां पे आपको क्लॉज बोलना है, बाकी जितनी भी सेक्शंस रहेगी उसके साथ में जो भी लिखा होगा वो आपको सब सेक्शन बोलना है। क्या हमको ये सब लिखने की जरूरत है? नहीं, आपको ये अभी कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। चलिए, तो ये तो बात हो गई सेक्शन, सब सेक्शन और क्लॉज की करके, ठीक है। चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं। मुझे एक बात बताइए आप लोग, सर इनकम टैक्स जो है वो गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? चलो मुझे आप कुछ, कुछ लोग बताइए फटाफट, गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? What is the reason why government charge the taxes? IT act में कितने सेक्शन होते हैं? 298 आई थिंक, 298, बट उसके बहुत सारे वो पार्ट है, तो ऐसा मिला कि 600 के करीब सेक्शन होते हैं, बट अगर आप सीक्वेंस वाइज देखोगे तो देयर इज 298 सेक्शन। सेक्शन टोटल 298 नंबर वाइज है, बट उसमें बहुत सारे हैं। जैसे आप देखोगे 35, तो 35 है, 35 ए है, 35 लाइक क्या बोलते हैं, 35 डी है, 35 डी डी है, 35 डी डी बी, बहुत सारे, मतलब 35 की सीरीज में ही आपको 10-15 तो मिल जाएंगे। चलिए, गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? तो गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है, इसमें मेरे पास आंसर आए बच्चों के, और बच्चे बोलते हैं गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? देश चलाने के लिए, to run the country, to provide service to us, government charge the taxes. To military के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, ये मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है गवर्नमेंट का, इसलिए गवर्नमेंट टैक्स लेती है, ऐसा बच्चे बोल रहे हैं। तो कि गवर्नमेंट टैक्स है वो इसके लिए लेती है। मैं बताऊं गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है? जैसा आप लोगों ने बोला to run country, means India को रन करने के लिए, तो टू रन इंडिया, इंडिया को रन करने के लिए, डेवलप करने के लिए, स्मूथली चलाने के लिए गवर्नमेंट टैक्स लेती है। एक बात बताऊं, आपने क्या किया, अपनी गवर्नमेंट को एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है, और वो रेस्पॉन्सिबिलिटी ये दे रखी है कि आपको इंडिया को रन करना है, इंडिया को आगे लेके जाना है, इंडिया को डेवलप करना है। ये तो अच्छा हुआ किसी ने ये नहीं बोला कि गवर्नमेंट टैक्स क्यों लेती है, क्योंकि जिससे कि इनकम टैक्स का CA FINAL में पेपर डाला जा सके। अगर टैक्स नहीं लेती तो हमारा पेपर कैसे होगा? तो सीए बनाने के लिए, पेपर डालने के लिए गवर्नमेंट टैक्स ले रही है, इज इट लाइक दैट करके, ठीक है। आंसर इज नो यार, ऐसा कैसे होगा करके, ठीक है। तो गवर्नमेंट को आपने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है कि भैया इंडिया को रन करना है, डेवलप करना है, उसके लिए क्या चीजों की जरूरत पड़ती है। तो एक बात बताओ, अगर आप किसी को कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो ना कि इंडिया को रन करना है, आगे लेके जाना है, तो गवर्नमेंट को दो चीजों की जरूरत होती है। एक तो चाहिए उनको पावर, पावर, और दूसरा उनको चाहिए पैसा। One is the power and one is the पैसा, मतलब मनी। अगर आप कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हो किसी को कि चलो आपको ये करना है, तो दो चीजें चाहिए, one is the power and one is the पैसा। अब एक बात बताओ, गवर्नमेंट को पावर कहां पे दे रखी है? तो जितनी भी पावर है ना वो गवर्नमेंट को दे रखी है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में। अगर आप देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया ऑफ इंडिया में गवर्नमेंट को पावर दे रखी है कि गवर्नमेंट जो चाहे जैसे चाहे वो डिसीजन ले सकते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन में उनको पावर दे रखी है, लॉ बनाने की पावर कि कौन से लॉ बना सकते हैं, कैसे बना सकते हैं। आपने ऐसा सुना होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 246 जो सेवन शेड्यूल का है, सेवन शेड्यूल का आर्टिकल नंबर 246 जो है वो 246 के सेवन शेड्यूल में आपको याद रहेगा थोड़ा बहुत, तो तीन लिस्ट दे रखी है कि इन इन मैटर्स पे गवर्नमेंट लॉ बना सकती है। उसमें आपको पता रहेगा, एक होती है यूनियन लिस्ट करके, एक होती है तुम्हारी स्टेट लिस्ट और एक होती है तुम्हारी कॉन्करेंट लिस्ट। एक यूनियन लिस्ट, एक स्टेट लिस्ट और एक कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जो भी मैटर दे रखे है उस पे लॉ बनाने की पावर किसके पास में है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, आज की डेट में मोदी सरकार के पास में है। स्टेट लिस्ट में जो भी मैटर दे रखे हैं उस पे लॉ बनाने की पावर किसके पास में? स्टेट गवर्नमेंट के पास में है। और कॉन्करेंट लिस्ट ऐसी है जिसमें दोनों ही लोग है वो लॉ बना सकते हैं, that is the concurrent list. तो देखो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में पावर दे रखा है। अब आप मुझे बोलोगे कि सर एक बात बताओ, इनकम टैक्स लॉ कब बनाया, किसने बनाया, कैसे बनाया, ये पावर कहां दे रखी है? तो ये पावर के आपकी इनकम पे टैक्स लेना, टैक्स ऑन इनकम, इनकम पे टैक्स लेने की पावर है, ये दे रखी है एंट्री नंबर 82 ऑफ आपका यूनियन लिस्ट। जो यूनियन लिस्ट है वो यूनियन लिस्ट का एक एंट्री नंबर 82 करके होता है और 82 में ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दे रखी है कि सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो इनकम पे टैक्स ले सकती है, बट यहां पे उन्होंने ले रखा, दे रखा है other than agriculture income. Agriculture income को आप छोड़ दीजिए, एग्रीकल्चर इनकम को आप छोड़ के और किसी भी इनकम पे टैक्स लेने के लिए लॉ बना सकती है। कौन सी गवर्नमेंट? सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है टैक्स ऑन इनकम पे law other than the agriculture income. आप एग्रीकल्चर इनकम को छोड़ के बाकी किसी भी इनकम पे टैक्स लेना है तो वो एंट्री नंबर 82 यूनियन लिस्ट की पावर देती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लॉ बना सकती है।
अब आप मुझे बोलेंगे कि क्या सर इंडिया में एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता? राइट आंसर इज नहीं लगता। इंडिया में एग्रीकल्चर इनकम सर कितना भी कमाए टैक्स नहीं लगता? आंसर इज नहीं लगता। सर हमने एग्रीकल्चर से मान लो 10 करोड़ कमा लिया तो भी टैक्स नहीं लगता? आंसर इज नहीं लगता। आंसर इज नहीं लगता। एक बात बताओ, आप कितना भी एग्रीकल्चर इनकम कमाइए आपको कुछ भी टैक्स नहीं लगता, आपको एक रुपया टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एग्रीकल्चर इनकम पे सेंट्रल गवर्नमेंट है वो टैक्स नहीं ले सकती। लेकिन क्या एग्रीकल्चर इनकम पे, एग्रीकल्चर इनकम पे हमारी स्टेट गवर्नमेंट टैक्स ले सकती है? आंसर इज यस। अगर तुम्हारी स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो टैक्स ले सकती है, क्योंकि जो स्टेट लिस्ट है उसमें एक एंट्री नंबर 46 होता है। स्टेट लिस्ट है वो स्टेट लिस्ट में एक एंट्री नंबर 46 होता है और 46 जो एंट्री नंबर है उसमें स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ले सकती है, बट बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट एग्रीकल्चर इनकम पे कोई भी टैक्स नहीं ले सकती। अब आप मेरी अगर राय पूछेंगे और मुझे पूछेंगे कि सर आप बताइए एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं, आपकी क्या राय है, आप क्या चाहते हो कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए? चलो पहले आप बता दो, आप लोग बताओ कि व्हाट यू फील कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। आज की डेट में एग्रीकल्चर इनकम पे कोई टैक्स नहीं लगता। बहुत सारे लोग वो पार्शियल इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं कि हम टैक्स कैलकुलेट, अरे वो सिर्फ स्लैब रेट बढ़ता है उस पर टैक्स नहीं लगता करके, स्लैब रेट की वजह से इनडायरेक्ट कोई टैक्स आता है, but that is not agriculture income पे टैक्स नहीं लग सकता। आप बताइए क्या एग्रीकल्चर इनकम पे? Yes yes Shraddha, I am getting everyone message. अब यहाँ पे है ना अप्रॉक्स देर आर 700 स्टूडेंट है जो लाइव है, तो मैं आपको यही बोलूंगा कि आप है ना, मतलब आप टेंशन मत लो, आप सिर्फ मैं बोल रहा हूं उसको सुनते जाइए करके, ठीक है। और जो रिलेवेंट मेरे को लगेगा message I will surely reply जब मुझे लगेगा तब। लगना चाहिए या नहीं? हम्म, खुशी बोल रही है कि इफ कॉर्पोरेट है तो लगना चाहिए। बोलता है पंजाब वाले यूपी वाले बहुत पैसा छापते हैं सर एग्रीकल्चर के नाम पे। यस, सो एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगना चाहिए या नहीं? अगर आप मेरी राय बोलोगे तो answer is yes, agriculture income पे अगर मैं फाइनेंस मिनिस्टर बना कभी तो I will charge tax on agriculture income. मैं ये नहीं बोलता कि हर किसान से आप टैक्स ले लो करके, ठीक है, आप हर छोटे-छोटे किसान से टैक्स ले लो, बट एटलीस्ट आप कुछ लिमिट तो रखो।
आप कुछ लिमिट तो रखो करके, ठीक है। मैं ये बोल रहा हूं कि गरीब किसान से मत लो, जो 50 लाख से ज्यादा इनकम कमा रहा है एग्रीकल्चर का, एटलीस्ट उससे तो आप टैक्स लो, आप उससे तो टैक्स लो जो 50 लाख से ज्यादा कमा रहा है एग्रीकल्चर से। बिकॉज आज की डेट में क्या हो रहा है ना, एक सैलरी एम्प्लॉय है जो बेचारा 10 लाख रुपया कमाता है, उससे आप पूरा टैक्स लेते हो। जो 10 लाख रुपया कमाता है, 10 lakh if he is earning, he use to pay the tax. And if any farmer, और वो एक्चुअल फार्मर बहुत बार तो होते भी नहीं है, सिर्फ एग्रीकल्चर लैंड आपके नाम पे है, आप वहां एग्रीकल्चर एक्टिविटी बताते हो और आप कितनी करोड़ों रुपए कमा लो, उस पर कोई भी टैक्स नहीं। आप देखोगे पंजाब, हरियाणा, बहुत सारे वहां पे बहुत संपन्न किसान भी है करके, ठीक है। संपन्न किसान मतलब जो करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, they are earning crores of rupees and they are not paying the single rupees of the tax because agriculture income पे टैक्स नहीं है। And a salary class people, he is earning obviously more than 7 lakh rupees, then also he used to pay the tax, उसको अपना टैक्स पे करना पड़ेगा। तो मेरे को ये लगता है अगर मान लो मैं हूं तो मैं तो बोलूंगा कि यस 50 लाख का आप लिमिट दे दो ना। If any person is earning 50 lakh, don't charge any tax. कोई किसान 50 लाख रुपया कमा रहा है उसको कोई टैक्स मत चार्ज करो, but at least if anyone is earning more than 50 lakh rupees तब तो आप उस पर टैक्स चार्ज करो। Otherwise what people are doing, you know that in the today's day people are converting black into white through the agriculture income. Agriculture income से ब्लैक एंड व्हाइट कन्वर्ट करना इज वेरी इजी, और ये हो रहा है मार्केट में। आप देखोगे लोगों के बिलों के धंधे चल रहे हैं एग्रीकल्चर इनकम के। कैसे? मैं एक एग्जांपल लेता हूं। आपने अभी सुना होगा शाहरुख खान की बेटी भी किसान बन गई। शाहरुख खान की बेटी जो है उसने कुछ मान लो एग्रीकल्चर लैंड खरीदी है उसके खुद के नाम पे करके, ठीक है। वैसे का वैसे आप देखोगे अमिताभ बच्चन तो बहुत बड़ा किसान है करके, ठीक है, यूपी में उसने बड़े बड़े खेत खरीद रखे हैं। आप देखोगे जितने पॉलिटिशियन है सभी फार्मर्स, सभी फार्मर है, सबके नाम पे एग्रीकल्चर लैंड है। अब होता क्या है उससे, बहुत ईजी है ब्लैक एंड व्हाइट कन्वर्ट करना एग्रीकल्चर इनकम से। कैसे? जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मेरे नाम पे मान लो 10 एकड़ जमीन है, मैंने मेरे नाम पे 10 एकड़ जमीन ली। अब वो जमीन मैंने 10 एकड़ ले ली करके, ठीक है, और 10 एकड़ जमीन लेने के बाद मैं क्या करता हूं, मेरे पास में मान लो ब्लैक मनी है। अब मेरे पास में 20 लाख रुपया ब्लैक मनी है, मैं क्या करता हूं, वो ब्लैक का पैसा जो है मैं किसी को दे देता हूं, जो ये मार्केट में जो ट्रेडर वगैरह होते हैं, मार्केट में जो ट्रेडर होते हैं, जो मंडी में वगैरह काम करते हैं, जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस डीलर होते हैं, जो खरीदते बेचते हैं, उनको मैं जाके कैश दे देता हूं और उनको बोलता हूं आप मुझे बैंक में दे दीजिए और आप मुझे बिल दे दीजिए, आप मुझे बिल दे दीजिए कि मैंने आपको इतने का एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा है करके, ठीक है, आप मुझे बिल दे दीजिए। तो वो मुझे बिल दे देता है करके, ठीक है, और साथ में मुझे बैंक में पैसा दे देता है, मैं उसको कैश में दे देता हूं, मेरे बैंक में पैसा आ जाता है। आईटीआर में मैं बता देता हूं कि एग्रीकल्चर इनकम है, ये रहा बिल करके, मैंने एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बेचा था और ये पैसा व्हाइट हो गया, ये पैसा जो है वो व्हाइट हो गया, ये पैसा जो है वो व्हाइट हो गया करके, ठीक है। और भैया ब्लैक, और आप ये कितने में होता है, अगर आप मार्केट में कमीशन वगैरह ये देखोगे, ऐसे जो लोग काम करते हैं 2-3% आप दे दो उनको और 2-3% से कैश से चेक करके दे देंगे, आपके पास में व्हाइट पैसा आ गया, आपके पास एग्रीकल्चर लैंड होनी चाहिए आपके नाम पे, पैसा आपके बैंक में आ गया, आपने एक भी रुपया टैक्स पे नहीं किया और आपकी इनकम जो है वो व्हाइट हो गई।
So people are doing that type of practice since agriculture income is not taxable at all. So agriculture income मैं मानता हूं टैक्सेबल होनी चाहिए, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेना चाहिए करके, ठीक है। बट भैया आज की डेट में एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लगता। अब एक और बताओ, एक इंटरेस्टिंग केस आया। इंटरेस्टिंग केस क्या हुआ पता है? आ, मैंने ऐसा पढ़ा था एज वेल एज मैंने न्यूज़पेपर में भी पढ़ा था। आप अगर सर्च करोगे तो इसके बारे में और ज्यादा आप समझ पाओगे करके, ठीक है। हाँ, अब एक बात बताओ, लाइक uh, क्या होता है ना, एक ऐसे ही किया एक बंदे ने, उसके नाम पे एग्रीकल्चर लैंड थी और एग्रीकल्चर लैंड जो है, स्पर्श एग्रीकल्चर लैंड थी, स्पर्श इधर देख, हाँ एग्रीकल्चर लैंड थी, उसने क्या किया, ऐसे ही बिल ले लिए। मान लो उसने पचास लाख के बिल ले लिए, पचास लाख बैंक में पैसा ले लिया करके, ठीक है। और भैया उसके बाद में उसने उसको एग्रीकल्चर इनकम बता दिया। असेसमेंट हुआ और असेसमेंट जब हुआ तो उसको पूछा गया कि तूने ये पचास लाख का एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है ये बेचा, तो बोला हाँ। बोला कहाँ पे ये ग्रो किया था? उसने बोला मेरे खेत में, क्योंकि उसके नाम पे एग्रीकल्चर लैंड थी उसके नाम पे। तो उसने बोला मेरा एग्रीकल्चर लैंड है वहां पे, वहां पे ये ग्रो हुआ था और उसको मैंने बेचा, ये रहा बिल और ये रहा पैसा और ये एग्रीकल्चर इनकम है। तो उसने क्या किया पता है तुमको, जो असेसिंग ऑफिसर है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पूछा उसको कि कौन से पीरियड में आपने ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस वहां पे लैंड पे ग्रो किया था, बताओ मुझे। तो उसने बताया कि इस पीरियड से लेके इस पीरियड तक ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो ग्रो हुआ था मेरे खेत में और वही मैंने बेचा। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्या किया पता, सैटेलाइट से फोटोज मंगा ली और सैटेलाइट से फोटो मंगवाई उस पर्टिकुलर पीरियड में उस पर्टिकुलर खेत की, क्या उस खेत में सच में एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हुआ है या नहीं। और सैटेलाइट फोटो में पता चला कि वहां तो बंजर भूमि है, कुछ एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हुआ ही नहीं है करके, ठीक है। और ऐसा करके और फिर उस एग्रीकल्चर इनकम को हटाया गया, उस पर पेनल्टी लगाई गई एंड ऑल। तो मैं बता दूं, सावधान रहे, सतर्क रहे करके, ठीक है। आजकल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो भी इतना इतना मतलब टेक्नोलॉजी फ्रेंडली हो गया है कि वो ऐसा भी कर सकते हैं कि सैटेलाइट फोटोज मंगा ले आपके खेत की, क्या आपके खेत में सच में एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है वो हुआ था या नहीं हुआ था, और भैया आपने जो एग्रीकल्चर इनकम बताई है उसको हटा सकते हैं। बट आज भी बेटा वो तो एक केस के बारे में मैं बात कर रहा हूं, आज भी ऐसे लाखों केस है, ऐसे हजारों केस है करके, ठीक है, जिसमें यही वाली चीज हो रही है कि एग्रीकल्चर इनकम आप डमी बता दो करके, आप पैसे को वाइट कर लो, किसी से बिल ले लो, और वैसी चीजें है वो मार्केट में चल रही है। As per my opinion there should be a tax on agriculture income करके, ठीक है। चलिए, किसी ने बोला कि सर स्टेट गवर्नमेंट तो ले सकती है एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स करके, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ले सकती है, स्टेट गवर्नमेंट क्यों नहीं लेती? देखो उसके दो रीजन हो सकते हैं। पहली चीज तो ये कि हम चाहते हैं कि किसानों को बेनिफिट दे, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ना ले। और दूसरी चीज ये है ना, it is a political reason also. अगर मान लो आज की डेट में अगर मोदी जी भी ये स्टेप ले ले कि किसानों पे एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगाए, इलेक्शन हार जाएंगे।
अगर मान लो आज की डेट में अगर गवर्नमेंट जो है वो ऐसा कोई स्टेप ले ले जिसमें ये बोले कि हम एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लेंगे तो अगला इलेक्शन हार जाएंगे। So there is a political reason also कि पॉलिटिकल रीजन की वजह से एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स नहीं लेते। और दूसरी चीज आप देखोगे जितने भी पॉलिटिशियन है वो पॉलिटिशियन के सबसे सबके जो है वो सबके एग्रीकल्चर लैंड है। जितने पॉलिटिशियन इंडिया में है सब जो है वो अपने आप में किसान है। आजकल तो एक नया धंधा और चालू किया है नर्सरी का, और नर्सरी से ब्लैक एंड व्हाइट कर रहे हैं। नर्सरी के लिए तो आपको कोई बड़ी जगह भी नहीं चाहिए, कोई खेत भी नहीं चाहिए करके, ठीक है, जग बड़ी जगह भी नहीं चाहिए, खेत भी नहीं चाहिए, आप पौधे उगाओ करके एक छोटा सा जगह ले लो, पौधे उगाओ, पौधे बेचो और कैश बता दो और कैश बैंक में जमा करा दो, बोलो नर्सरी से इनकम हुई है। आप बोल दो नर्सरी से इनकम है, नर्सरी का इनकम जो है वो नर्सरी का इनकम भी एग्रीकल्चर इनकम है। तो आप अगर प्लांटेशन बेचते हो नर्सरी से इनकम, पी चिदम्बरम ने नर्सरी से इनकम कमा ली थी, ठीक है, तो पी चिदम्बरम ने जब नर्सरी से इनकम कमा ली तो बाकी तो आप छोड़ ही दो करके, ठीक है। तो वैसा है कि आप नर्सरी चालू कर दो और नर्सरी से इनकम बोलो एग्रीकल्चर इनकम है, पूरा ही एग्जेम्प्ट हो जाएगा, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। चलो इसमें और अपन आगे नहीं बात करेंगे डिस्कशन में। चलिए अब अपन बात कर रहे थे कि इंडिया में टैक्स क्यों लगता है। तो इंडिया में टैक्स लगता है दो रीजन की वजह से, सॉरी इंडिया में टैक्स क्यों लगता है, क्योंकि आपको कंट्री को रन करना है, आपको कंट्री को डेवलप करना है, और रन करने के लिए, डेवलप करने के लिए दो चीजों की जरूरत चाहिए, एक तो चाहिए पावर और दूसरा चाहिए पैसा। अब अपन आ गए पैसे पे। अब एक बात बताओ, अपनी गवर्नमेंट है वो पैसा कहां से जुटाएगी, पैसा कहां से लाएगी? तो अपनी गवर्नमेंट है वो पैसा कहां से लाती है, पैसा कहां से लाएगी? तो एक बात समझते हैं, पैसा कहां से लाएंगे? पैसे चाहिए बिकॉज कंट्री को रन करने के लिए, डेवलप करने के लिए पैसे चाहिए। अब पैसे चाहिए तो उसके लिए अपन एक एग्जांपल लेते हैं, और एक एग्जांपल लेते हैं जैसे जिस एक बंदा है जिसका नाम है पुनीत करके। तो हमारे बैच में एक बच्चा है जिसका नाम है पुनीत। तो चलो पुनीत का अपन फोटो भी बना देते हैं। एक चीज तो मैं बता दूं कि अगर मान लो इस बैच में जो भी मैं एग्जाम्पल लूंगा वो एग्जाम्पल का किसी के वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, ये इमेजिनरी घटनाओं पे आधारित है। अगर किसी के वास्तविक जीवन से लेना देना है तो वो एक मात्र कोइंसिडेंस हो सकता है, उससे ज्यादा कोई नहीं हो सकता, तो ऐसे सीरियसली ना लेकर के, ठीक है। ये पुनीत है, पुनीत की आर्टिकलशिप चल रही है, पुनीत सुपरस्टार, पुनीत की आर्टिकलशिप चल रही है, अच्छी फॉर्म में पुनीत आर्टिकल कर रहा है। अब एक बात समझना, हुआ क्या कि पुनीत की गर्लफ्रेंड है और पुनीत की जो महिला मित्र है, गर्लफ्रेंड को अपन महिला मित्र बोलेंगे करके, ठीक है, पुनीत की गर्लफ्रेंड है और गर्लफ्रेंड का नाम क्या है वो अपन बाद में देखेंगे। ये गर्लफ्रेंड है, महिला मित्र है करके, ठीक है। और महिला मित्र का अगले महीने बर्थडे है, अगले महीने पुनीत की महिला मित्र का बर्थडे है। मुझे एक बात बताइए, मुझे एक बात बताइए, पुनीत की महिला मित्र का अगले महीने बर्थडे है, तो बर्थडे होता है तो क्या होता है ना, आजकल आपको पता रहेगा एक नया कॉन्सेप्ट चल रहा है सरप्राइज देने का। किसी का बर्थडे होता है तो लोग सरप्राइज देते हैं। सुबह मतलब लाइक सात बजे एक अलग सरप्राइज, फिर दो घंटे के बाद अलग सरप्राइज, फिर चार घंटे के बाद अलग सरप्राइज। आजकल तो मैं आपको बताऊं ना क्या क्या झमेले चल रहे हैं, आपको पता ही रहेगा करके, ठीक है। तो महिला मित्र है, महिला मित्र का बर्थडे है और बर्थडे के लिए इन्होंने सोचा कि इनकी रिलेशनशिप जो है उसको डेवलप करना है। तो डेवलप करना है रिलेशनशिप को, इनकी रिलेशनशिप को रन करना है, तो उसके लिए क्या चीज की जरूरत रहेगी। तो इसने सोचा कि मैं मेरी गर्लफ्रेंड का महिला मित्र का बर्थडे है तो बर्थडे को अपन बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट करें। बहुत अच्छे से पुनीत बर्थडे को सेलिब्रेट करना चाहता है, सरप्राइज देना चाहता है उस दिन, सरप्राइज पे सरप्राइज देना चाहता है। तो जब सरप्राइज पे सरप्राइज देना चाहता है तो आप ही बताइए पुनीत क्या करेगा। पुनीत सोचेगा हमारी रिलेशन को कैसे डेवलप करे। तो इसने सबसे पहले CA का बच्चा है, इसने बजट बनाया कि भाई कितना खर्चा होने वाला है उस दिन। तो इसने बजट कैसे बनाया कि सबसे पहले तो इसने सोचा कि चलिए उसके लिए केक लाएंगे, केक का वन थाउजेंड रहेगा, फिर मूवी देखने और जाएंगे तो मूवी का वन थाउजेंड और, उसके लिए एक वॉच भी गिफ्ट करनी है उसका और तीन हजार। तो ऐसा मिला के उसने देखा कि उसके पास टोटल फाइव थाउजेंड रुपीज है, उतना खर्चा होने वाला है। फाइव थाउजेंड रुपीज है, ये उसने बजट बनाया कि फाइव थाउजेंड रुपीज है वो खर्च होने वाला है। अब मुझे ये बताइए, ये फाइव थाउजेंड रुपीज ये कौन बोल रहा है ओयो जाएंगे करके, ठीक है, मैं थप्पड़ मार दूंगा, इतना अश्लील बंदा कौन है करके, ठीक है, ओयो जाएंगे नहीं जाएंगे वो पुनीत डिसाइड करेगा। अब मुझे एक बात बताओ, ये फाइव थाउजेंड रुपीज का बजट है, अब ये फाइव थाउजेंड पुनीत कहां से लाएगा, कहां से फंड करेगा? बर्थडे जो है वो अगले महीने है, तो फाइव थाउजेंड कहां से आएगा? तो पुनीत ने सोचा कि ये फाइव थाउजेंड कहां से आएगा। तो फाइव थाउजेंड के लिए सबसे पहले पुनीत को पता है कि अगले महीने उसका स्टाइपेंड आने वाला है, आर्टिकलशिप कर रहा है, तो आर्टिकलशिप कर रहा है तो उसमें स्टाइपेंड आने वाला है। स्टाइपेंड उसका मान लो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, तो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड तो ये आर्टिकलशिप कर रहा है, तो आर्टिकलशिप में से उसका खुद का कुछ बिजनेस है, प्रोफेशन है, उससे आ जाएगा। अब मुझे एक बात बताइए, बाकी वाला टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और चाहिए, अब ये टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है वो और चाहिए, वो कहां से लाएगा? तो सबसे पहले टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड कहां से लाएगा बाकी वाला, तो ये अपने पेरेंट्स से मांगेगा। अपने पेरेंट्स के पास में जाएगा और अपने पेरेंट्स में के पास जाके अपनी मम्मी पापा से जाके बोलेगा कि मम्मी मम्मी पापा पापा मेरे किसी फ्रेंड का बर्थडे है, उसको कुछ गिफ्ट देना है। और ऐसा वहां पे महिला मित्र नहीं बोलेगा, उसको गिफ्ट देना है, थोड़ा पैसा दे दो ना करके, ठीक है। अब एक बात बताओ, अपनी मम्मी से पैसा मांगना नहीं पड़ता, मम्मी से आप बोलना बंद कर दो, कुछ खाना खाना बंद कर दो। मम्मी जब भी बोले कि भाई खाना खा लो बेटा, नहीं मुझे भूख नहीं है, दो तीन दिन बोल दो ऐसा भूख नहीं है, तो मम्मी को समझ में आ जाएगा कि आपको चाहिए क्या।
तो मम्मी को पता चला कि आपको पैसे चाहिए। अब यार मम्मी को आप ऐसा नहीं बोल सकते मुझे 2500 चाहिए, मम्मी को कहीं हार्ट अटैक ना आ जाए, ठीक है। अपनी मम्मियां जो होती है उनको हार्ट अटैक आ सकता है अगर आप 2500 मांग लो तो। तो मम्मी को आपने बोला कि मुझे 1500 रुपए चाहिए, तो 1500 रुपए आपको मम्मी से मिल गए, पेरेंट्स से मिल गए। और उसके बाद में अगर मान लो यहाँ पे रिलेशनशिप को डेवलप करना है तो 1000 रुपीज और चाहिए, और वो कहां से लेगा? अपने फ्रेंड से लेगा। अपने फ्रेंड्स को फोन करेगा और फ्रेंड को बोलेगा, पुनीत का कोई फ्रेंड है राकेश, और राकेश को बोलेगा कि राकेश राकेश यार तेरी भाभी का बर्थडे है और हम चाहते हैं कि वो बर्थडे को सेलिब्रेट करे, तो हमको हजार रुपया है वो उधार दे दो। तो फ्रेंड से हजार रुपया ले लेगा। अब मुझे एक बात बताइए, आपकी गवर्नमेंट है वो भी ऐसा ही करती है। गवर्नमेंट पैसा जो है वो कहां से लाएगी? तो गवर्नमेंट पैसा कहां से लाती है? तो सबसे पहले गवर्नमेंट का पैसे का जो सोर्स होता है वो गवर्नमेंट के खुद के बिजनेसेस होते हैं। आपने देखा होगा गवर्नमेंट बिजनेस करती है। आप बोलोगे गवर्नमेंट बिजनेस करती है, answer is yes, government business करती है। गवर्नमेंट बिजनेस करती है और बिजनेस से गवर्नमेंट है वो काफी पैसा जुटाती है। गवर्नमेंट भी आर्टिकलशिप करती है। कहां कहां पे गवर्नमेंट की आर्टिकलशिप है? तो आपने सुना होगा बहुत सारे गवर्नमेंट के बिजनेस है, जैसे आपने देखा होगा कि लाइक बीपीसीएल, भारत पेट्रोलियम बीपीसीएल है, उसके बाद में ओएनजीसी है, उसके बाद इंडियन रेलवे है, उसके बाद एलआईसी है। ये बहुत सारे ऐसे बिजनेस है जिसमें गवर्नमेंट का होल्डिंग है, गवर्नमेंट का होल्डिंग है, गवर्नमेंट इनसे पैसे कमाती है। सबसे पहले जो फंड करती है वो बिजनेस से पैसे लेती है। लेकिन जो गवर्नमेंट की नीड है वो बिजनेस से भी खत्म नहीं होती, तो गवर्नमेंट क्या करती है, अपने पेरेंट्स से पैसा मांगती है। और आप ही बताइए गवर्नमेंट के पेरेंट्स कौन है? आप है। और आपसे पैसा लेती है in the form of the taxes, वो टैक्सेस के फॉर्म में लेती है। और टैक्सेस दो तरीके के होते हैं, one is the direct tax and one is the indirect tax. One is the direct tax, one is the indirect tax. और अगर पेरेंट्स से जो टैक्सेस लेते हैं, टैक्सेस से भी अगर गवर्नमेंट का पेट नहीं भरता है, मीन्स उनकी जो नीड नहीं कंप्लीट होती, तो वो क्या करते हैं, फिर आपने सुना होगा वो लोन लेते हैं, जैसे वर्ल्ड बैंक से लोन लिया, आईएमएफ से लोन ले लिया, आपने ये सुना होगा। तो फिर वो अपने फ्रेंड से लोन लेते हैं, किसी और कंट्री से लोन लेते हैं, और वो लोन लेके और फिर जो है वो नीड है वो कंप्लीट करते हैं और गवर्नमेंट को रन करते हैं करके, ठीक है। चलिए अब अपन बात कर रहे हैं टैक्सेस की। अब अपन आगे टैक्सेस पे। तो एक बात बताओ, टैक्सेस दो तरह के होते हैं, DIRECT TAX, indirect tax. अब इसके बारे में मैं आपको और ज्यादा नहीं बताऊंगा, DIRECT TAX में क्या डिफरेंस है, INDIRECT TAX में क्या डिफरेंस है करके, ठीक है। ये आपने पहले कहीं ना कहीं पढ़ रखा है। अब अपन चलेंगे सीधे DIRECT TAX पे। अब मुझे एक बात बताओ, DIRECT TAX को सीखने के लिए हम पहली चीज तो हम सीख रहे हैं DIRECT TAX लॉ। और DIRECT TAX को सीखने के लिए आपको किन किन चीजों का नॉलेज होना चाहिए। एक तो आपको नॉलेज होना चाहिए इनकम टैक्स एक्ट, 1961 का। उसके बाद आपको नॉलेज होना चाहिए इनकम टैक्स रूल्स 1962 का, और उसके साथ में आपको नॉलेज होना चाहिए फाइनेंस एक्ट 2023 का। ये तीन चीजों का नॉलेज होना चाहिए, और उसके साथ साथ में कुछ सर्कुलर, नोटिफिकेशन, केस लॉज वो तो है ही है। लेकिन सर एक बात बताइए, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961, इनकम टैक्स रूल्स 1962, ये क्या है? तो देखिए, इनकम टैक्स एक्ट 1961 is basically a captain of this law. ये कैप्टन है, इसमें सब प्रोविजन लिखे हुए हैं, इसमें सब प्रोविजन लिखे हुए हैं करके, ठीक है, इनकम टैक्स एक्ट में कि भैया पर्सन कौन है, टैक्स किसको लगेगा, इनकम जो है वो कैसी है, कौन कौन सी इनकम पे टैक्स लगेगा, असेसमेंट कैसे होगा, वो सब इनकम टैक्स एक्ट में लिखा हुआ है। एक चीज और ध्यान रखना करके, ठीक है, कभी भी लिखते टाइम आप एक्ट में, एक्ट में ए हमेशा कैपिटल लिखेंगे, कभी भी आप ये वाला एक्ट नहीं लिखेंगे। अगर आप ये वाला, दूसरा वाला, ये वाला एक्ट लिखते हैं ना, तो इसमें फिर वो शाहरुख खान वाला एक्ट हो जाएगा, वो वाला एक्ट है वो शाहरुख खान वाला एक्ट हो जाएगा। आप कभी भी वो वाला एक्ट ऐसे ए छोटा नहीं लिखेंगे, जब भी कहीं पे भी आप लिखेंगे वो एक्ट में ए जो है वो हमेशा आपको कैपिटल लिखना है, और बेटा सी ने एन टी है वो आप स्मॉल लिख सकते हैं। अब एक बात बताओ, फिर ये इनकम टैक्स रूल्स क्या है? तो देखो, इनकम टैक्स एक्ट जो होता है ना, उसको सपोर्ट करने के लिए इनकम टैक्स रूल्स बनाए जाते हैं। कैसे सपोर्ट करने के लिए? इनकम टैक्स एक्ट जो होता है उसको सपोर्ट करने के लिए इनकम टैक्स रूल्स बनाए जाते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए आपको पता है कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? बोलो बोलो, कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट का क्या है? बताओ, कंप्यूटेशन पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? बताओ, कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? कंप्यूटेशन पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? कौन बताएगा?
भाई साहब कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट में मेरे को जो आंसर मिले ना, मेरे को लगता है कंप्यूटेशन नहीं, कंप्यूटर पे मैं बोल रहा हूं, कंप्यूटर पे, कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट क्या है? कोई बोलता है 40%, कोई बोलता है 15%, इट्स 40% इन इनकम टैक्स। ये कहां दे रखा है? ये कहां पे दे रखा है कि कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन 40% से मिलेगा? वेयर इट इज रिटन, कहां दे रखा है? चलो बताओ मुझे, ये कहां दे रखा है कि कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट है वो 40%, ये कहां दे रखा है? एनीवन बताइए ये कहां दे रखा है कि कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन की रेट 40%, ये कहां दे रखा है? किसी ने बोला कि सर ये इनकम टैक्स एक्ट में दे रखा है सेक्शन 32 में। सर ये इनकम टैक्स एक्ट में दे रखा है सेक्शन 32 में। हाँ मैं आपको बता देता हूं इनकम टैक्स एक्ट आपके सामने खोल के, क्या इनकम टैक्स एक्ट में कहां दे रखा है ये डेप्रिसिएशन की रेट है वो 40% है। चलिए ये इनकम टैक्स की वेबसाइट आ गई और ये इनकम टैक्स की वेबसाइट पे मैं गया, income tax India G O V dot in, Modi ji भी यहाँ पे देखो कुछ भाषण दे रहे हैं। और इनकम टैक्स एक्ट में जाता हूं, इनकम टैक्स एक्ट 1961 और उसकी सेक्शन नंबर 32, लोगों ने बोला 32 में दे रखा, लो ये 32 पे आ गया। और सेक्शन 32 डेप्रीशिएशन से रिलेटेड है, बिल्कुल डेप्रीशिएशन से रिलेटेड है। यहां पे इन्होंने बोला हुआ है डेप्रीशिएशन इन इन असेट्स पे अलाउ होगा। इस पूरी सेक्शन में कहीं पे भी रेट नहीं दे रखा, कहीं पे भी रेट नहीं दे रखा करके, ठीक है, यहां पे कहीं पे भी रेट नहीं दे रखा कि भाई डेप्रीशिएशन की रेट 40% है, कहां दे रखा? इनकम टैक्स एक्ट में तो नहीं दे रखा। सेक्शन 32 मैंने आपको बता दी, ये सेक्शन 32 आपको दे रखी है, ये सेक्शन 32 आपके सामने है, कहां दे रखा है यहां डेप्रीशिएशन की रेट 40% है। एक बात बताऊं, वो कहां दे रखा है? वो दे रखा है इनकम टैक्स रूल्स में। इनकम टैक्स रूल्स में दे रखा है, रूल नंबर 5 सब रूल नंबर 2 करके बहुत सारे लोग लिख रहे हैं, वो रूल्स में दे रखा है। आप बोलोगे एक्ट में तो क्या लिखा हुआ है पता है? एक्ट में लिखा हुआ है एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, उसमें लिखा हुआ है कि depreciation is allowed at a rate may be prescribed, और वो प्रिस्क्राइब्ड कहां करते हैं? वो रूल्स में देते हैं। एक बात बताओ, वो रूल्स में करते हैं, देते हैं करके, ठीक है, रूल्स में देते हैं। जैसे मान लो यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि डेप्रीशिएशन बिल्डिंग पे मिलेगा, machinery, plant, furniture, tangible asset, intangible asset पे मिलेगा करके, ठीक है। और यहां पे क्या दे रखा है, in the case of any block of asset such percentage on the written down value WDV as may be prescribed.
मींस प्रिस्क्राइब कर रखी है। और ये प्रिस्क्राइब कहां पे कर रखी है, यहाँ 94 दे रखा है, और 94 पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो ये बताएगा कि हमने रूल्स में दे रखा है, और रूल्स में जाके जब आप देखोगे तो वहां पे दे रखी है डेप्रिसिएशन की रेट क्या है। तो देखिए इनकम टैक्स एक्ट है ना, उस इनकम टैक्स एक्ट में बेसिक लॉ के प्रोविजन है और बहुत सारी चीजें हैं वो प्रिस्क्राइब कर रखी है रूल्स में। जैसे आपको पता रहेगा इनकम टैक्स रिटर्न, आप आईटीआर के बारे में बात करते हो कि आईटीआर 1 किसको फाइल करना है, आईटीआर 2 किसको फाइल करना है, आईटीआर 3, ये आईटीआर फॉर्म कहां दे रखे हैं, ये रूल्स में दे रखे हैं, ये एक्ट में नहीं दे रखा। एक्ट में इतना दे रखा है कि you have to file the income tax return in the form as may be prescribe. तो ये फॉर्म कहां प्रिस्क्राइब कर रखे होते हैं, ये रूल्स में कर रखे होते हैं, और रूल्स में दे रखा है कि आईटीआर 1 किसको फाइल करना है, आईटीआर 2 किसको फाइल करना है, आईटीआर 3 किसको फाइल करना है, 4 किसको फाइल करना है, वो सहज किसको फाइल करना है, सुगम किसको फाइल करना है, वो आपको रूल्स में दे रखे हैं। तो देखिए जो एक्ट होता है ना, उस एक्ट को सपोर्ट करने के लिए रूल्स बनाए जाते हैं। अब एक कॉन्सेप्ट आता है फाइनेंस एक्ट 2023। अब एक बात बताओ, ये इनकम टैक्स एक्ट जो है ये तो 1961 में बन गया था, 1961 में बन गया था इनकम टैक्स एक्ट, लेकिन इसमें कुछ अमेंडमेंट करना है। अगर इसको कहीं पे भी अमेंड करना है, कुछ भी इसमें अमेंडमेंट करना है, तो अमेंडमेंट किसके थ्रू होता है? हर साल फाइनेंस एक्ट के थ्रू होता है। हर साल एक फाइनेंस एक्ट आता है और फाइनेंस एक्ट के थ्रू जो है वो अमेंडमेंट होते हैं। तो जितने भी अमेंडमेंट्स होते हैं ना इनकम टैक्स एक्ट में, वो किसके थ्रू होते हैं? फाइनेंस एक्ट के थ्रू होते हैं। अब आप बोलोगे सर ये फाइनेंस एक्ट 2023 क्यों बोल रहे हो आप? क्योंकि आपके एग्जाम के लिए फाइनेंस एक्ट 2023 इज एप्लीकेबल। अब आप बोलोगे ये फाइनेंस एक्ट कैसे बनता है? तो फाइनेंस एक्ट कैसे बनता है, तो इतना आपको याद रहेगा कि हर साल क्या होता है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, और our present finance minister Nirmala Sitharaman ji, इन्होंने क्या किया था, एक बजट प्रेजेंट करते हैं, और जो बजट प्रेजेंट करते हैं ना, उस बजट का एक पार्ट होता है जिसको बोला जाता है फाइनेंस बिल करके, उसको पहले बोला जाता है फाइनेंस बिल। तो फाइनेंस बिल 2023 है, वो finance bill 2023 was presented by Nirmala Sitharaman ji on the 1st Feb 2023. First Feb 2023 को निर्मला सीतारमन जी ने एक बजट प्रेजेंट किया और उस बजट का एक पार्ट होता है that is the finance bill 2023, ये प्रेजेंट किया जाता है पार्लियामेंट में।
उसको तब तक बिल बोला जाएगा, एक्ट नहीं बोलते, तब तक उसको बिल बोला जाएगा। और ये तुम्हारा फाइनेंस बिल 2023 है, ये फर्स्ट फेब 2023 को निर्मला सीतारमण जी ने पार्लियामेंट में प्रेजेंट किया। अब एक बात समझना, जैसे ही प्रेजेंट करते हैं उसके बाद में उस पर डिस्कशन होता है। अगर आपका कोई व्यू है आप भी उस पर उनको रिकमेंड कर सकते हैं कि हमारा ये व्यू है, फाइनेंस बिल में शायद ये चीज सही नहीं है, ये चीज अलग होनी चाहिए, ये चीज सही होनी चाहिए, इसकी ड्राफ्टिंग में इशू है, जो भी है। तो और उसके बाद में उस पार्लियामेंट में एक सेशन होता है, उस सेशन में उस पर डिस्कशन होता है। मिस बीजेपी वाले अपना कुछ रुख रखते हैं, कांग्रेस वाले रखते हैं, अल्टीमेटली तो ऑपोजिशन वाली पार्टियां है वो बोलती है कि भाई ये बजट बहुत ही खराब है करके, ठीक है, ये फाइनेंस बिल में ये गड़बड़ है, ऐसा है वैसा है। और जो गवर्नमेंट में पार्टी होती है वो बोलती है कि ये तो बेस्ट है करके, ठीक है, इंडिया के मतलब वो क्या बोलते हैं, इंडिया जब अंग्रेजों से फ्री हुआ उसके बाद का बेस्ट जो फाइनेंस बिल है वो यही वाला है। तो उस पर डिस्कशन होता है और डिस्कशन होने के बाद ये जो फाइनेंस बिल है ये दोनों हाउसेस से पास किया जाता है, Lok Sabha and Rajya Sabha, lower house and upper house, वो दोनों से क्या होता है, पास हो जाता है। और जब पास होने के बाद में इस फाइनेंस बिल पे प्रेसिडेंट का साइन होता है, उसमें जो चेंजेस करने हैं वो चेंजेस करने के बाद दोनों हाउसेस से पास कराया जाता है, उसके बाद प्रेसिडेंट का साइन होता है और जिस दिन उस पर प्रेसिडेंट का साइन हो जाता है उसको बोला जाता है फाइनेंस एक्ट 2023। तो फाइनेंस बिल 2023 जो है वो फाइनेंस बिल 2023 जिस दिन प्रेसिडेंट ने उस पर साइन कर लिया और जिस दिन प्रेसिडेंट ने उस पर साइन कर लिया फिर वो तुम्हारा बन जाता है that is the finance act 2023। और ये फाइनेंस एक्ट 2023 है। आप बोलोगे कि सर ये फाइनेंस बिल 2023 था, ये फाइनेंस एक्ट 2023 बना और ये कौन सी डेट को बना? तो मैं बताऊं, ये फाइनेंस एक्ट 2023 बना ये 31 मार्च 2023 को। इस डेट को इस डेट को इस डेट को, ये जो डेट है इस डेट को उन्होंने उस पर साइन कर लिया। तो प्रेसिडेंट ने साइन किया 31 मार्च 2023 को, तो उस दिन से ये फाइनेंस एक्ट 2023 बन गया। पहले था फाइनेंस बिल 2023, उसके बाद में डिस्कशन वगैरह हुआ, उसके बाद में साइन कर लिया और साइन कर लिया तो वो तुम्हारा फाइनेंस एक्ट 2023 बोला जाएगा। 31 मार्च 2023 को प्रेसिडेंट ने इस पे साइन कर लिया। अब एक बात समझना सर, ये जो अमेंडमेंट जितने भी होते हैं, ये जो अमेंडमेंट होते हैं, जो इस वाले एक्ट में अमेंडमेंट हुए वो अमेंडमेंट किसके लिए एप्लीकेबल है, मींस कौन से ईयर से एप्लीकेबल होते हैं। देखो अगर लॉ में कोई स्पेसिफिक डेट दे रखी है कि भाई ये अमेंडमेंट रेट्रोस्पेक्टिव है, दो साल पहले से है या फिर तीन साल मतलब पहले से है, चार साल पहले से है, अगर मान लो कुछ भी ऐसा रेट्रोस्पेक्टिव डेट दे रखी है तो उस डेट से एप्लीकेबल होगा। अगर मान लो डेट डिफाइन की हुई है प्रोविजन में ही कि this amendment is applicable from so and so date, कि ये जो है वो इस डेट से एप्लीकेबल होगा, अगर लिखा हुआ है तो वो उस डेट से एप्लीकेबल होगा। बट अगर कुछ भी नहीं लिखा हुआ करके, ठीक है, तो ये समझने का कि ये जितने भी अमेंडमेंट्स है ये फाइनेंस एक्ट 2023 के, ये अमेंडमेंट फर्स्ट अप्रैल 2023 से जो फाइनेंशियल ईयर चालू होता है उस पर एप्लीकेबल है। इसका मतलब यह हुआ कि तुम्हारा जो फाइनेंशियल ईयर 23-24 रहेगा उस पे ये एप्लीकेबल है। और इसको मैं ऐसा बोल सकता हूं, फाइनेंशियल ईयर को प्रीवियस ईयर 23-24 है उस पे ये एप्लीकेबल है, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूं असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए ये एप्लीकेबल है। तो प्रीवियस ईयर जो है वो प्रीवियस ईयर मतलब जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो, तो जितने भी अमेंडमेंट्स हुए होंगे ये फाइनेंस एक्ट 2023 से, that is applicable for previous year 23-24 और I can say that assessment year 24-25। तो प्रीवियस ईयर 23-24 एंड असेसमेंट ईयर 24-25 इसके लिए ये एप्लीकेबल होता है। एक बात बताओ, जब भी आप कोई भी सेक्शन देखोगे ना तो वहां पे कभी भी प्रीवियस ईयर का जिक्र नहीं होता, वहां कहीं भी प्रीवियस ईयर का जिक्र नहीं होता, वहां हमेशा असेसमेंट ईयर का जिक्र होता है। तो जब भी मैं आपको पढ़ाऊंगा और पढ़ाते टाइम मैंने आपको यह बोल दिया कि this amendment is applicable from first April 2024, इसका मतलब ये असेसमेंट ईयर की बात कर रहा हूं, असेसमेंट ईयर 24-25, इसका मतलब प्रीवियस ईयर 23-24। और 23-24 में जो भी आप इनकम अर्न करोगे उस पे यह अमेंडमेंट एप्लीकेबल है। तो मैं बोलते टाइम मैंने बहुत बुक में तो बहुत क्लियरली लिखा है कि this is applicable from which assessment year. तो हमेशा हम लॉ में जब बात करेंगे तो असेसमेंट ईयर वाइज बात करेंगे कि यह असेसमेंट ईयर 24-25 से एप्लीकेबल, क्योंकि आप रिटर्न तो असेसमेंट ईयर में भरोगे, आप प्रीवियस ईयर में इनकम को कमा लेते हो और उस पे जो टैक्स भरना है, आपको अपना रिटर्न भरना है, वो आपको असेसमेंट ईयर में भरना है। तो जितने भी अमेंडमेंट होते हैं नॉर्मली हम लिखते टाइम उसको बोलते हैं assessment year wise, that is assessment year 24-25 से। तो जो भी तुम्हारा ये बजट आया था, जो ये बजट आया था, फिर उसका फाइनेंस एक्ट बन गया और वो फाइनेंस एक्ट 2023 है, that is applicable from the first April 2024। इसका मतलब असेसमेंट ईयर 24-25, या आप ऐसा बोल सकते हो प्रीवियस ईयर 23-24। अब आप बोलोगे ये प्रीवियस ईयर असेसमेंट ईयर क्या होता है, तो देखो मैं आपको बोलूं प्रीवियस ईयर बेसिकली वो वाला ईयर होता है जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो। जिस ईयर में आप इनकम कमाते हो उस ईयर को बोला जाता है प्रीवियस ईयर। एग्जाम्पल के लिए आज मैं इनकम कमा रहा हूं, आज मैं पढ़ा रहा हूं, तो मैं जिस ईयर में, जिस फाइनेंशियल ईयर में इनकम कमा रहा हूं that is called previous year. तो आपके एग्जाम के लिए, आपके एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर इज 23-24। इसका मतलब आप जो इनकम कमाओगे फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के बीच में, फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके एंड थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 के बीच में जो भी आपने इनकम कमाई उस इनकम पे आप टैक्स भरोगे उसके अगले साल, that is called your assessment year. तो असेसमेंट ईयर आपके लिए होगा 24-25। और असेसमेंट ईयर 24-25 जो होता है वो assessment year 24-25 means this is the period starting from first April 2024 से लेके और thirty first March 2025, that is called your assessment year. तो देखो प्रीवियस ईयर वो वाला ईयर होता है जिस ईयर में आप इनकम को कमाते हो, आप इनकम को अर्न करते हो। एंड असेसमेंट ईयर वो वाला ईयर होता है जिस ईयर में जाके आप उस पर टैक्स भरते हो। तो बड़ा सिंपल है ना, एक बात बताओ, इस पीरियड में आपने जो इनकम कमाई होगी उस पर टैक्स आप इस साल में जाके भरोगे। तो इस साल में जाके जो थर्टी फर्स्ट जुलाई 2024 आएगा या थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2024 आएगा, उस टाइम पे आप अपना रिटर्न फाइल करोगे, जो हिसाब किताब उनको दोगे असेसमेंट ईयर में, ठीक है। तो असेसमेंट ईयर इज अ ईयर जो कि प्रीवियस ईयर के एग्जैक्टली बाद में जो 12 मंथ का पीरियड होता है, that is called your assessment year. अब आप मुझे बोलेंगे कि सर एक बात बताओ, असेसमेंट ईयर जो है आप बोल रहे हो फर्स्ट अप्रैल 2024 से thirty first March 2025, that is assessment year, और उसका प्रीवियस ईयर इज 23-24। अभी आप ऑफिस में जो रिटर्न फाइल कर रहे हो आजकल, वो रिटर्न कौन से ईयर के फाइल कर रहे हो? लास्ट ईयर के, क्योंकि लास्ट ईयर का प्रीवियस ईयर 22-23 था और अब आप ऑफिस में रिटर्न फाइल कर रहे हो असेसमेंट ईयर 23-24 में। तो 23-24 असेसमेंट ईयर में आप रिटर्न फाइल कर रहे हो प्रीवियस ईयर 22-23 के, ठीक है। चलिए अब एक और चीज यहां पे ये आती है, इधर देखिए, इधर देखिए, इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए, हमेशा इधर देखिए। सर एक बात बताओ, क्या असेसमेंट ईयर का पीरियड हमेशा 12 मंथ का होगा? Answer is yes. Assessment year होता है ना, वो हमेशा आपका 12 मंथ्स का पीरियड रहेगा। Answer is yes. क्या प्रीवियस ईयर भी 12 मंथ का होगा? क्या प्रीवियस ईयर जो है वो प्रीवियस ईयर भी क्या 12 मंथ का होगा? Right answer is previous year normally 12 month का होता है, नॉर्मली प्रीवियस ईयर भी 12 मंथ का होता है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, एक एक्सेप्शन ऐसा है कि अगर मान लो आपने इनकम कमाना चालू किया है वो उसी ईयर में किया है, मींस आपका जो इनकम का सोर्स है वो फर्स्ट अप्रैल से नहीं है, बाद में आया है, तो उस ईयर का जो प्रीवियस ईयर रहेगा वो स्टार्ट तब से होगा जब वो इनकम का सोर्स एग्जिस्टेंस में आया वहां से। जब इनकम का सोर्स एग्जिस्टेंस में आया वहां से वो है वो आपका प्रीवियस ईयर स्टार्ट होगा, लेकिन कंप्लीट कब तक होगा पता है? कंप्लीट होगा वो आपका थर्टी फर्स्ट मार्च को ही होगा। ये लोग जो इनकॉर्पोरेशन कंपनी वाले बोल रहे हैं खजूर लोगों के, वो सब कंपनीज एक्ट के लिए होता है, इनकम टैक्स एक्ट के लिए नहीं होता। ये लोग बोलते हैं पंद्रह महीने, अरे वो कंपनीज एक्ट की फाइलिंग के लिए है, इनकम टैक्स के लिए वैसा कुछ नहीं है करके, ठीक है। वो एनुअल फाइलिंग कंपनीज के लिए यहाँ पे नहीं है। मैंने क्या बोला, मेरी तरफ देखिए, प्रीवियस ईयर जो है वो नॉर्मली ट्वेल्व मंथ का होता है करके, ठीक है। लेकिन एक चीज समझना, अगर आपकी कोई इनकम का सोर्स इसी साल में नया इनकम का सोर्स आया है तो उस पर्टिकुलर केस में प्रीवियस ईयर है वो ट्वेल्व मंथ से कम का भी हो सकता है। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, previous year twenty three twenty four normally it start from the first April two thousand twenty three, normally first April से स्टार्ट होगा। लेकिन मान लो मैं कुछ भी काम नहीं करता था, मैंने मेरा बिजनेस चालू किया दस दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को, टेन दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को, तो मेरा प्रीवियस ईयर स्टार्ट होगा टेन दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से, लेकिन कंप्लीट होगा थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक। कंप्लीट होगा थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। तो इसका मतलब यह हुआ कि भाई असेसमेंट ईयर है ना, वो ऑलवेज ट्वेल्व मंथ का पीरियड है। Assessment year is always twelve month का पीरियड, बट प्रीवियस ईयर ट्वेल्व मंथ से कम हो सकता है। प्रीवियस ईयर ट्वेल्व मंथ से कम हो सकता है अगर आप नया कोई बिजनेस चालू करते हो या नया कोई इनकम का एग्जिस्टेंस आ जाता है, पहले आप कमाते ही नहीं थे और आप CA बन गए, और CA बनने के बाद आपने कमाना चालू हुआ, तो उस पर्टिकुलर केस में आपका प्रीवियस ईयर वहां से स्टार्ट होगा जब आपका वो नया सोर्स है वो एग्जिस्टेंस में आया, वहां से स्टार्ट होगा। जब आपका नया सोर्स एग्जिस्टेंस में आया वहां से आपका प्रीवियस ईयर है वो स्टार्ट होगा और कंप्लीट होगा ऑब्वियसली थर्टी फर्स्ट मार्च को है वो आपका ईयर है वो कंप्लीट होगा। मैक्सिमम ट्वेल्व मंथ का प्रीवियस ईयर हो सकता है, पंद्रह महीने का नहीं होता। वो फिफ्टीन मंथ जो जो लोग बोल रहे हैं वो फिफ्टीन मंथ बाबू जो जो लोग बोल रहे हैं यहाँ पे वो कंपनीज एक्ट में कंपनीज के फाइलिंग से रिलेटेड है, इनकम टैक्स के फाइलिंग से रिलेटेड नहीं है करके, ठीक है। इनकम टैक्स के फाइलिंग से रिलेटेड नहीं है, वो कंपनीज एक्ट के फाइलिंग से रिलेटेड फिफ्टीन मंथ है। इनकम टैक्स में ऐसा कोई भी फिफ्टीन मंथ का कॉन्सेप्ट है वो आपका नहीं है करके, ठीक है। चलिए अब अपन एक काम करते हैं, चलते हैं एक बार आपकी बुक पे। अगर आपके पास बुक नहीं है आज कोई दिक्कत नहीं, मैं आज आपको ऐसा कुछ भी नहीं पढ़ाऊंगा जहां पे बुक की जरूरत है, तो अगर आपके पास बुक नहीं है तो कोई बात नहीं। चलिए आ जाइए सब लोग टॉपिक नंबर वन पे।
यस यस, आपकी एक्टिविटी चालू, किसी ने बोला सर मान लो 10 दिसंबर से बिजनेस चालू हुआ, लॉस हुआ, तो भी क्या प्रीवियस ईयर 10 दिसंबर से चालू होगा? आंसर इज यस, 10 दिसंबर से चालू होगा। बुक्स ऑलरेडी हम डिस्पैच कर चुके हैं, मोस्टली आपको परसों तक मिल ही जाएगी, और अब अगला लेक्चर मंडे को रहेगा, तो don't worry about that, Monday तक आपके पास बुक्स आ जाएगी, ठीक है। चलिए तो अपन ऋतिक, कोई बोल रहा है सर कंपनी कैलेंडर ईयर फॉलो करती है, तो भी आपका previous year and assessment year जो है वो आपका हमेशा फाइनेंशियल ईयर ही रहेगा। Financial year is a previous year और असेसमेंट ईयर। चलिए तो देखिए मैंने आपको बेसिक टॉपिक दे रखा है कॉम्पैक्ट में सबसे पहले, और यहां पे क्या दे रखा है, entry number 82 of the union list, union list that is the list number 1 of the seventh schedule to the article 246 of the constitution of India. तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में बहुत सारे आर्टिकल है, उस आर्टिकल का 246 का जो सेवेंथ शेड्यूल है उसका एंट्री नंबर 82 ये पावर देता है, has given the power to central government to make the laws on income tax other than agriculture income, and entry number 46 of the state list gives power to state government to make law on the tax on the agriculture income. अब एक बात समझना, इनकम टैक्स लॉ में आपको किन किन चीजों का नॉलेज होना चाहिए करके, ठीक है। देखिए इनकम टैक्स लॉ में इनकम टैक्स एक्ट 1961, ये बेसिकली आपका कैप्टन है रोहित शर्मा, अभी रोहित शर्मा है, ठीक है, Rohit Sharma is a captain of the law. It is the main source of income tax law. It provides the determination of total income. Total income कैसे निकालना है वो दे रखा होगा इसमें, टैक्स लाइबिलिटी कैसे निकालना है, प्रोसीजर ऑफ असेसमेंट कैसे रहेगा वो इसमें दे रखा है। And it is applicable to whole of India with effect from the first April 1962। First April 1962 से ये पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल है। क्या सर ये जम्मू कश्मीर पे भी एप्लीकेबल है? आंसर इज यस, ये जम्मू कश्मीर पे भी एप्लीकेबल है। तो जम्मू कश्मीर में अगर आप इनकम कमाओ या किसी और पार्ट ऑफ इंडिया में अगर आप इनकम कमाओ, सब जगह इनकम टैक्स एक्ट एप्लीकेबल है, आपको टैक्स तो पे करना रहेगा। दूसरा, इनकम टैक्स रूल क्या होता है? तो income tax rule, income tax act empower central board of direct tax, CBDT को ये एम्पावर करते हैं। अब आप बोलोगे सीबीडीटी क्या होता है, मैं आगे जाके आपको जब मैं इनकम टैक्स अथॉरिटी पढ़ाऊंगा ना, वहां पे मैं आप सीबीडीटी के बारे में आपको सिखाने वाला हूं। To make the rule, CBDT के पास पावर है, ये रूल्स बनाते हैं। ऑल फॉर्म, जितने भी फॉर्म्स है, प्रोसीजर है, डेप्रीशिएशन रेट्स है, principle of valuation of perquisite है, ये सब रूल्स में प्रोवाइड कर रखे हैं। उसके बाद annual finance act, every year finance act आता है। Every year the finance minister present a finance bill in the parliament which contains various amendment proposed to be made in the direct tax and indirect tax law. तो नॉर्मली DIRECT TAX और इनडायरेक्ट टैक्स के जैसे कस्टम के अमेंडमेंट है, जीएसटी के अमेंडमेंट है, ये कस्टम है, जीएसटी है, वो सबके जो अमेंडमेंट है वो अमेंडमेंट फाइनेंस एक्ट के थ्रू आते हैं।
Finance Bill 2023 presented by Nirmala Sitharaman ji on the 1st Feb 2023, and as soon as bill passed by both the houses of the parliament and thereafter receive the assent of the president, it becomes the Finance Act. वो उस दिन से Finance Act बन जाता है। Finance Bill 2023 became the Finance Act 2023 on 31st March 2023 after receive the assent of the president. अब एक बात समझना, एक कॉन्सेप्ट आता है सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन। अब आप बोलोगे ये सर्कुलर एंड नोटिफिकेशन क्या होते हैं बाय द सीबीडीटी? एक होता है सर्कुलर और एक होता है नोटिफिकेशन। सर फाइनेंस एक्ट में अमेंडमेंट कौन-कौन से एक्ट से रिलेटेड हो सकते हैं? बहुत सारे एक्ट से रिलेटेड होते हैं। अगर आप फाइनेंस एक्ट देखोगे, कोई मुझे बताइए सर्कुलर और नोटिफिकेशन क्या होता है, मुझे बताइए। कभी भी आप फाइनेंस एक्ट देखोगे तो फाइनेंस एक्ट में फाइनेंस बिल जैसे मैं आपको बता रहा हूँ 2023 वाला, उसमें दे रखा कौन कौन से एक्ट में चेंजेस है। तो जैसे सबसे पहले इनकम टैक्स में ये ये चेंजेस है करके, ठीक है। इनकम टैक्स एक्ट के बाद में उनको दूसरे एक्ट में चेंज, जैसे इनडायरेक्ट टैक्सेस में कस्टम में ये चेंज है, कस्टम टैरिफ में ये चेंज है, उसके बाद सेंट्रल जीएसटी वाला जो है उसमें ये चेंज है करके, ठीक है। मिसलेनियस में कोई दूसरे वाले एक्ट है उसमें जो चेंजेस करना है वो ये यहाँ से करते हैं। चलिए मुझे बताइए कि सर सर्कुलर और नोटिफिकेशन में क्या फर्क है? Circular and notification. Arushi, Anchal, Ayushi, Ayushi वाले बहुत सारे ए वाले नाम है ना। मई नवंबर 2024 के लिए फाइनेंस एक्ट 2023 इज एप्लीकेबल। चलो किसी ने बोला circular and notification, notification is related to something new change while circular are for clarification in the law. Circular and notification, एक बोलता है मैंडेटरी, एक बोलता है नॉन मैंडेटरी।
Circular and notification. चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोगों ने आंसर किया, very good, I am so happy that आपने आंसर किया और सही आंसर किया। देखो, एक तो होता है सर्कुलर और एक होता है नोटिफिकेशन। सर्कुलर का मतलब क्या होता है बताएं? कि किसी भी चीज को क्लेरिफाई करने के लिए गवर्नमेंट सर्कुलर निकाली है। क्लियरिफाई करने के लिए मतलब जैसे कोई एम्बिग्यूटी है, किसी चीज को लेके डाउट है, किसी को लगता है कि नहीं यार ये नहीं ये सही है करके, ठीक है, किसी भी चीज को लेके अगर एम्बिग्यूटी है, डाउट है, उसको क्लेरिफाई करना है तो जो क्लेरिफिकेशन निकालते हैं उस क्लेरिफिकेशन को बोला जाता है सर्कुलर। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं आपको इनकम टैक्स इंडिया की वेबसाइट पे लेके जाता हूं तो इनकम टैक्स इंडिया की वेबसाइट पे आप देखेंगे तो यहां पे नीचे दे रखे हैं act, rule, circular and notification करके, ठीक है। अगर मैं सर्कुलर्स पे गया तो यहां पे देखिए सब जगह आप देखोगे ना, हर जगह चालू ही वहां से होता है क्लेरिफिकेशन। ये देखो, ये क्लेरिफिकेशन दे रखा है कि नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टर, इन्वेस्टर का कोई ऑफशोर से रिलेटेड था, उससे रिलेटेड क्लेरिफिकेशन है। उसके बाद में देखिए ये इसमें क्लियर क्या देख रहा है, circular to remove the difficulty, difficulty आ रही थी उसको रिमूव देने करने के लिए, ठीक है। तो क्लेरिफिकेशन दे रहे हैं लोग, ये गाइडलाइंस दे रहे हैं करके, ठीक है। जैसे guidelines to difficult, to remove the difficulty, guidelines दे रहे हैं डिफिकल्टी को रिमूव करने के लिए, ठीक है। That is called your circular. तो सर्कुलर क्या होता है ना, बेसिकली सर्कुलर क्या होता है कि लाइक कोई भी चीज को क्लेरिफिकेशन, बिकॉज लोगों को उसमें एम्बिग्यूटी हो सकती है, लोगों को डाउट हो सकता है, तो उसको क्लियर करने के लिए वो लोग सर्कुलर इशू करते हैं, दैट इज कॉल्ड सर्कुलर। एक होते हैं नोटिफिकेशन। तो फिर नोटिफिकेशन किसको बोलेंगे सर? नोटिफिकेशन किसी भी चीज को नोटिफाई करना, जैसे जितने भी अमेंडमेंट्स होते हैं वो अमेंडमेंट्स का इफेक्ट देने के लिए उसको नोटिफाई किया जाता है, दैट इज कॉल्ड नोटिफिकेशन। जैसे फॉर एन एग्जांपल कोई सेक्शन है उसमें यह दे रखा है कि भैया यहां पे ऐसा ऐसा होगा एंड उसके बाद दे रखा है एज मे बी नोटिफाइड। तो एज मे बी नोटिफाइड का मतलब बाद में उसको लेके एक नोटिफिकेशन लाएंगे और वो नोटिफिकेशन के थ्रू उस अमेंडमेंट का इफेक्ट दिया जाएगा, that is called notification. That is called notification. तो नोटिफिकेशन किसको बोलते हैं? किसी भी चीज को नोटिफाई करने के लिए, कोई अमेंडमेंट है उस अमेंडमेंट को नोटिफाई करने के लिए नोटिफिकेशन निकाला जाता है। अब एक बात बताऊं आपको, नोटिफिकेशन जो रहता है ना वो सब पे बाइंडिंग है, मींस आपको मानना ही मानना है। नोटिफिकेशन जो है वो आपको मानना ही मानना है, वो आपको मानना ही मानना है। नोटिफिकेशन जो है वो नोटिफिकेशन आपको मानना ही मानना है। आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं नहीं हम तो नोटिफिकेशन नहीं मानेंगे, नहीं हम तो नहीं माने, ऐसा थोड़ी होता है। You have to follow that notification. तो notification is binding to all, सबके लिए बाइंडिंग है करके, ठीक है। लेकिन जो सर्कुलर होता है ना वो सर्कुलर आप पे बाइंडिंग नहीं होता।
अगर आपके लिए फेवरेबल है तो आप उसको फॉलो करो, अगर आपके लिए वो फेवरेबल नहीं है तो आप उसको इग्नोर भी कर सकते हो। Circular is binding only to the department, department के लिए बाइंडिंग है, डिपार्टमेंट उसको मानेगा, लेकिन आप चाहो तो मानो, नहीं चाहो तो कोई बात नहीं, चाहो तो मानो, नहीं चाहो तो कोई बात नहीं, सर्कुलर। बट अगर नोटिफिकेशन आया तो आपको मानना ही पड़ेगा। आईसीआई का नोटिफिकेशन आया करके, ठीक है, कि नया सिलेबस लगेगा करके, ठीक है, आप ऐसा थोड़ी बोल सकते हो नहीं नहीं मैं तो ना मैं तो चाहता हूँ पुराने सिलेबस में एग्जाम दे दूं, क्या ऐसा बोल सकते हो? नहीं, मानना ही पड़ेगा आपको। और कुछ होते हैं आईसीआई के, जैसे CA इंस्टीट्यूट के कुछ सर्कुलर होते हैं जो उनके इंटरनल पर्पस के लिए होते हैं, वो आपको मानना है तो मानो, नहीं मानो तुम्हारी मर्जी करके, ठीक है। बट नोटिफिकेशन आता है वो आपको मानना ही पड़ता है। जैसे यहाँ पे ये देखिए नोटिफिकेशन दे रखे हैं बहुत सारे, ये नोटिफिकेशन, जैसे पहला नोटिफिकेशन दे रखा है किसी लाइक जैसे Yamuna expressway industrial development authority है, उनको गवर्नमेंट का कंपनी है, उनको नोटिफाई किया जाता है कि इनकी इनकम पे टैक्स नहीं लगेगा। मान लो इन्होंने यहां नोटिफाई किया 1046 में, एक सेक्शन होती है 1046 में कि ये Yamuna expressway industrial development authority, ये जो है इनका पेन नंबर ये है, इनको इसमें नोटिफाई किया जाता है इस सेक्शन में इनको टैक्स नहीं लगेगा, तो इनको टैक्स नहीं लगेगा करके, ठीक है, दैट इज कॉल्ड नोटिफिकेशन। तो दैट इज कॉल्ड नोटिफिकेशन करके, ठीक है। तो किसी भी चीज को नोटिफाई करने के लिए वो लोग क्या निकालते हैं, नोटिफिकेशन निकालते हैं। लेकिन circular is basically a clarification, कुछ एक्सप्रेस करने के, कुछ एक्सप्लेनेशन देने के लिए, कुछ गाइड करने के लिए, that is called your circular करके, ठीक है। अब एक बात बताओ, सर्कुलर आप फॉलो करो ना करो वो तुम्हारी मर्जी है। चलो एक एग्जांपल लेता हूं सर्कुलर का, आप अपने आप को कनेक्ट कर पाओगे ऑफिस से। मुझे एक बात बताइए, आपके ऑफिस में जैसे प्रोफेशनल फीस का बिल बनाया आपके बॉस ने, और आपके बॉस में बॉस ने ये डाला है कि प्रोफेशनल फीस है वो वन लाख है, और मान लो उस पे जीएसटी है वो एटीन थाउजेंड है, तो आपका टोटल बिल है वो वन लाख एटीन थाउजेंड है। मुझे एक बात बताओ, आगे वाला बंदा वन नाइनटी फोर जे में जो टीडीएस काटेगा वो टीडीएस कौन से अमाउंट पे टेन परसेंट की रेट से काटा जाएगा, वन लाख एटीन थाउजेंड पे या सिर्फ वन लाख पे? मुझे बताइए। जो टीडीएस काटा जाएगा, प्रोफेशनल फीस का बिल इज वन लाख, उस पे जीएसटी है एटीन थाउजेंड, टोटल बिल वन लाख एटीन थाउजेंड का, आगे वाला बंदा उस पे टीडीएस काटेगा, टीडीएस जो है वो किस पे काटा जाएगा, सिर्फ वन लाख पे या पूरे वन लाख एटीन थाउजेंड पे? रिद्धि मैं बता रहा हूं, रुकना। तो सलोनी बोल रही है कि सर यहां पे जीएसटी पे टीडीएस नहीं काटा जाएगा, यहां पे टीडीएस सिर्फ वन लाख पे काटा जाएगा। ये जो वन लाख है, इस वन लाख पे टीडीएस है वो टेन परसेंट की रेट से काटा जाता है। नॉर्मली आपको पता रहेगा टेन थाउजेंड टीडीएस काट के और आपके बॉस को वन लाख एट थाउजेंड का पेमेंट किया जाता है।
लेकिन मान लो, लेकिन मान लो, लेकिन मान लो अगर उसने टीडीएस पूरे 1,18,000 पे काट लिया, पूरे 1,18,000 पे 10% की रेट से 11,800 टीडीएस काट लिया, तो क्या ये गलत है? क्या ये गलत है? अगर 1 लाख पूरा उसने टीडीएस काट लिया, क्या फर्क पड़ता है? हो सकता है ऐसा बहुत बार होता है, आपने देखा होगा ऐसा बहुत बार होता है कि पूरे 1,18,000 पे आगे वाले ने टीडीएस काट लिया, तो ये चलेगा या नहीं चलेगा? राइट आंसर इज ये बिल्कुल चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप पूरे 1,18,000 पे टीडीएस काट सकते हो। अब आप बोलोगे कि सर हमने जीएसटी वाले कंपोनेंट पे भी टीडीएस काट लिया करके, ठीक है, अरे काट लिया तो काट लिया, क्या फर्क पड़ता है? जीएसटी वाले पे टीडीएस नहीं काटना, ऐसा एक सीबीडीटी का सर्क्यूलर है, ऐसा एक सीबीडीटी का सर्क्यूलर है कि आप जीएसटी वाले पे नहीं काटोगे तो चलेगा, बट आपने काट लिया कोई दिक्कत नहीं, सर्क्यूलर आपको फॉलो करना है तो करो, नहीं करना आपकी मर्जी। भाई सर्क्यूलर जो है वो आपको फॉलो करना है तो करो, नहीं करना है कोई दिक्कत नहीं। बहुत बार मैं तो क्या करता हूं, मेरा टीडीएस 100% कटवा लेता हूं आगे वाले से कि भाई 10% क्यों, तू मेरा 100% टीडीएस काट ले करके, ठीक है, क्या फर्क पड़ता है। तो दिस इज कॉल यार सर्क्यूलर, आपको फॉलो करना है तो करो, नहीं करना है कोई बात नहीं। बहुत बार ऐसा होता है कि जीएसटी वाले कंपोनेंट पे भी टीडीएस काट लेते हैं, बट सीबीडीटी का सर्क्यूलर ये बोलता है कि भैया आप जीएसटी वाले कंपोनेंट पे टीडीएस नहीं काटोगे चलेगा, सीबीडीटी का सर्क्यूलर है ये। अब एक बात बताओ, आपने मान लो यहाँ पे 1,18,000 पे टीडीएस काट लिया, अब एओ ऐसा थोड़ी बोल सकता नहीं नहीं ऐसा कैसे, हमने तो सर्क्यूलर इश्यू किया था, भाई मेरी मर्जी, मैं नहीं मानू वो सर्क्यूलर को, वो जो सर्क्यूलर है that is not binding to me करके, मेरे लिए अगर फेवरेबल है मैं उसको फॉलो कर लूंगा, मेरे लिए फेवरेबल नहीं है तो हो सकता है मैं उसको फॉलो ना करूं, that is call your circular करके, ठीक है। आगे जाके इन फ्यूचर में और जहां एक्चुअल एग्जांपल आएंगे वहां मैं आपको समझाऊंगा, then you will able to understand कि सर्क्यूलर नोटिफिकेशन एक्चुअली क्या है करके, ठीक है। चलिए आइए देखिए क्या दे रखा है। Circular are issued by CBDT to clarify the meaning and scope of the certain provision contained in the Act. Notification is issued by either central government or CBDT to give effect of the provision of the Act. Means Act का कोई प्रोविजन है उसका इफेक्ट देने के लिए नोटिफाई किया जाता है, नोटिफिकेशन निकाला जाता है। Circular are binding to only assessing officer but not to the assessee or any courts. However, assessee can take the advantage of the circular which are beneficial to them. जो उनके लिए बेनिफिशियल है वो सर्कुलर का बेनिफिट है वो असेसी ले सकता है। नेक्स्ट पार्ट, आपको सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट एंड हाई कोर्ट के जजमेंट भी पढ़ने पड़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट तो पढ़ने ही पड़ेंगे, बट हाई कोर्ट के कुछ ऐसे लैंडमार्क जजमेंट होते हैं वो भी आपको पढ़ने पड़ेंगे। एक बात बताऊं, ये सुप्रीम कोर्ट होता है ना, इसी को बहुत जगह ऐसा बोला होगा एपेक्स कोर्ट। जब एपेक्स कोर्ट बोला हुआ है APEX, apex court, apex court का मतलब होता है सुप्रीम कोर्ट, जो हाईएस्ट लेवल की कोर्ट है इंडिया में, that is called Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट और हाई कोर्ट के जजमेंट है वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। अब एक बात समझना, सुप्रीम कोर्ट के judgment is binding to होल इंडिया, पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल है। सुप्रीम कोर्ट का judgement is a law of land, जो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया वो फाइनल है, पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल है, ठीक है। लेकिन अगर लॉ में चेंज किया तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी ओवरराइड हो जाएगा। लॉ में चेंज करके आप सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी ओवरराइड कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको वोडाफोन वाले केस में बताया कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है वो भी ओवरराइड हो सकता है अगर आप लॉ में चेंज करो तो, ठीक है। अदरवाइज सुप्रीम कोर्ट का judgement is a law of land. चलिए देखिए क्या दे, लेकिन हाई कोर्ट का जजमेंट, एक बात बताऊं, हाई कोर्ट का जजमेंट है ना, वो हाई कोर्ट का जजमेंट है वो उस पर्टिकुलर टेरिटरी पे बाइंडिंग होता है, दूसरे वाले पे नहीं। जैसे मान लो गुजरात हाई कोर्ट का जजमेंट है तो गुजरात हाई कोर्ट का judgement is applicable to the Gujarat only, या बॉम्बे हाई कोर्ट का जजमेंट है then that is applicable to Maharashtra only, या पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का जजमेंट है that is applicable only to Punjab Haryana only, या अगर मान लो दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट है so that is applicable to only Delhi only करके, ठीक है। कर्नाटका हाई कोर्ट का judgement is applicable only to Karnataka only करके, ठीक है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना हाई कोर्ट का जजमेंट है तो वो आंध्र प्रदेश तेलंगाना पे ही एप्लीकेबल है करके, ठीक है, बाकी एप्लीकेबल नहीं है। अगर आपको उसका रेफरेंस लेना है तो ले सकते हो, but that is not binding to the other territorial area. तो देखिए क्या दे रखा है, various issues which are out of the provision, which are arise, sorry, not out, arise out of the provision are decided by High Court and Supreme Court. The Supreme Court is an apex court and the law laid down by the Supreme Court is the law of the land. मतलब सुप्रीम कोर्ट ने जो बोला वो भैया लॉ ऑफ लैंड है, वो माना जाएगा, एकदम बाइंडिंग है, बट जब तक लॉ में चेंज ना हो, लॉ में चेंज हो गया तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को डब्बे में डाल दो करके, ठीक है। The decision of High Court will apply in the respective state only in which such High Court have the jurisdiction. तो वो जहां हाई कोर्ट है उस रेस्पेक्टिव स्टेट में हाई कोर्ट के जजमेंट है वो एप्लीकेबल होते हैं। उसके बाद इनकम टैक्स कब लगता है, कैसे लगता है, इसकी चार्जिंग सेक्शन है वो सेक्शन नंबर फोर है। और चार्जिंग सेक्शन क्या बोलती है, बड़ी सिंपल सी सेक्शन है, सब आपने ये इंटरमीडिएट में पढ़ रखा है, आज सिर्फ रिवीजन हो रहा है इंटरमीडिएट का अभी तो। Income tax is charge for every assessment year, her assessment year के लिए इनकम टैक्स लगेगा। Every assessment year means every assessment year. ऐसा नहीं है कि जिंदगी में एक बार इनकम टैक्स भर दिया तो अगले असेसमेंट ईयर में नहीं भरना है, नहीं भरना है। जो इनकम होगी उस पर आपको every assessment year, every assessment year income tax लगेगा। So income tax is charge for every assessment year and it is charge on every person, her person पे लगता है। अब आप बोलोगे पर्सन कौन कौन है, तो पर्सन में यहाँ पे मैंने यहाँ पे आपको दे रखे है कि पर्सन कौन कौन होते हैं करके, ठीक है। एवरी पर्सन पे लगेगा इनकम टैक्स। पर्सन में कौन कौन आता है, इंडिविजुअल। इंडिविजुअल किसको बोलते हैं, अभी आपको फाइनल लेवल पे याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको ऐसे भी याद हो जाएगा। इंडिविजुअल एक नेचुरल पर्सन जो होता है उसको इंडिविजुअल बोलते हैं। जैसे इसमें मैन है, वुमेन है, माइनर है, person of the unsound mind है करके, ठीक है, दैट इज द इंडिविजुअल। उसके बाद हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली को अभी तक पर्सन माना है, लेकिन मैं बताऊं कुछ दिन बाद मैं आपको बताऊंगा, आगे जाके शायद 2024 के बाद में अगर बीजेपी पावर में आ गई तो देयर में भी पॉसिबिलिटी कि यहाँ पे आपको इनकम टैक्स लॉ नया देखने को मिले, और जिसको DIRECT TAX कोड बोलते थे करके, ठीक है। और अभी आगे जाके आपने देखा होगा बात भी ऐसी चालू हो गई है कि हम यूनिफॉर्म वो क्या बोलते हैं लाना चाहते हैं करके, यूनिफॉर्म सबके लिए लाना चाहते हैं, तो एचयूएफ वाला कंसेप्ट आगे जाके हट जाएगा। आज की डेट में एचयूएफ है, एचयूएफ बनाते भी सिर्फ टैक्स प्लानिंग के लिए है। कितना टैक्स प्लानिंग होता है वो अपन आगे जाके कहीं ना कहीं डिस्कस करेंगे, बट मैं बता दूं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कॉन्सेप्ट है वो इन फ्यूचर जाके वो नलीफाई हो जाएगा, इसको पर्सन की डेफिनेशन से आगे जाके मोस्टली इसको हटा दिया जाएगा। अगर 2024 में बीजेपी की रिपीट होती है तो शायद इनकम टैक्स भी नया आएगा, उसकी जगह वो एक कोड करके लाने पर वाले हैं जिसको बोला जाता है that is the income tax code करके जिसको बोल रहे हैं DIRECT TAX कोड, वो DIRECT TAX कोड आएगा तो उसमें एचयूएफ के कॉन्सेप्ट को उन्होंने हटा दिया गया है करके, ठीक है। तो चलिए, आजकल यूनिफॉर्म सिविल कोड की जब बात हो रही है तो फिर ये मतलब जो कॉन्सेप्ट है सिर्फ हिंदू फैमिलीज है वो एक एचयूएफ बना सकती है एंड ऑल, तो वो कॉन्सेप्ट भी इन फ्यूचर टैक्स लॉ से हट जाएगा। चलिए, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, उसके बाद कंपनी, कंपनी में कोई भी बॉडी इनकॉर्पोरेट हो सकती है, इंडिया में इनकॉर्पोरेटेड है, इंडिया के बाहर इनकॉर्पोरेटेड है, उसको कंपनी बोलते हैं। Partnership firm including the LLP, LLP और partnership firm are the same in income tax. Income tax में जो है वो आपका एलएलपी एंड पार्टनरशिप फर्म दोनों ही सेम है, कोई भी फर्क नहीं है, इनकम टैक्स में कोई भी फर्क नहीं है। अब कहां कहां फर्क है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद एओपीबीओआई आपने सुना होगा, association of person and body of individual. ये association of person body of individual क्या होता है, जैसे जॉइंट वेंचर्स है या फिर अनरजिस्टर्ड ट्रस्ट है, कोई ट्रस्ट रजिस्टर्ड नहीं है उसको अपन क्या बोलते हैं, लाइक एओपीबीओआई बोलते हैं। या आपने सुना होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी भी एओपीबीओआई में आती है। उसके बाद local authority, local authority means जो म्युनिसिपैलिटी है, ग्राम पंचायत है, that is local authority. And last artificial juridical person, artificial juridical person means जो यहाँ ऊपर कहीं पे भी कवर नहीं होते, जो यहाँ पे कवर नहीं होते वो तुम्हारे आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में आ जाएंगे, जैसे देवी देवता है या फिर बार काउंसिल है या फिर यूनिवर्सिटीज है, कॉलेजेस है, वो तुम्हारे आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में आएंगे करके, ठीक है। ये तुम्हारे आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में आएंगे। तो अपन पढ़ रहे थे चार्जिंग सेक्शन। इनकम टैक्स की चार्जिंग सेक्शन बोलती है income tax is charge for every assessment year on every person, every person वहां पे डिफाइन किया हुआ है, and it is charge on the total income earn by the person during the previous year. Previous year में आपने जो इनकम कमाई है उस पे लगेगा, and tax is levied at the rate prescribed in the finance act. Finance act में रेट दे रखी है उस रेट से टैक्स लगेगा। अब अपन कल चालू करेंगे इसके आगे कि फाइनेंस एक्ट में क्या-क्या रेट दे रखी है। आप घर पे जाके सिर्फ असेसमेंट ईयर क्या होता है ये आप एक बार रीड कर लेना, प्रीवियस ईयर क्या होता है ये आप एक बार रीड कर लेना, और ये पर्सन की डेफिनेशन क्या होती है वो आप एक बार रीड कर लेना। असेसी कौन होता है कि अगर कोई भी person liable to pay the tax है, मींस ये तो तुम्हारे पर्सन है, अगर इन पर्सन में से कोई भी person liable to pay tax है वो पर्सन तुम्हारे असेसी की डेफिनेशन में आ जाएगा।
जैसे मैं जो हूं, मैं क्या हूं, मैं जो हूं, मैं मैं हूं, मैं असेसी हूं, बिकॉज मैं पर्सन भी हूं और मैं टैक्स भी पे करता हूं, तो मैं क्या हो गया, असेसी हो गया। लेकिन आप लोग जो है वो पर्सन है, आप टैक्स पे नहीं करते, तो आप किसमें माने जाएंगे, आप पर्सन है, आप असेसी नहीं है करके, ठीक है। तो पर्सन में हर कोई आता है, लेकिन जो पर्सन इनकम टैक्स में कोई भी टैक्स पे करता है या कोई अदर सम पे करता है, जैसे पेनल्टी वगैरह पे करने को आ गया, तो आप क्या बन जाएंगे, असेसी बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, असेसी बन जाएंगे। तो यहां तक कल आप एक बार रीड करके आना, इसके आगे कल अपन चालू करेंगे और कल के लेक्चर में हम सीखने वाले हैं टैक्स रेट, कि टैक्स रेट क्या रहेगी फाइनेंस एक्ट 2023 से जो आपके जनरल टैक्स रेट है वो क्या क्या रहेगी, कैसे रहेगी, वो अपन कल से पढ़ने वाले हैं। तो कल का लेक्चर प्रैक्टिकल रहेगा। मार्जिनल रिलीफ क्या होती है, फिर 87 ए का रिबेट क्या होता है, वो सब अपन कल के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो आज का लेक्चर है वो थोड़ा बेसिक लेक्चर ही था, जिसके बारे में आज के लेक्चर में हमने आपको क्या बताया, हमने आपको एक तो सिलेबस के बारे में बताया कि आपके सिलेबस में क्या-क्या चीजें हैं, आपको दिमाग थोड़ा खुल गया होगा कि क्या-क्या चीजें हम इस सब्जेक्ट में सीखने वाले हैं। और उसके बाद सेकेंड पार्ट में मैंने इनकम टैक्स के कुछ बेसिक टर्म्स है वो आपके साथ में डिस्कस किए। आज आपके लिए होमवर्क कुछ भी नहीं है, होमवर्क सिर्फ इतना ही है कि पेज नंबर 1 पे जो दे रखा है, पेज नंबर 2 पे जो दे रखा है असेसी तक, वो आप पढ़ के आइए। ये वाला पार्ट अपन आज पढ़ेंगे नहीं, इसको अपन आगे जाके फ्यूचर में डिस्कस करेंगे। कल से हम चालू करेंगे tax rate applicable for the assessment year 24-25 करके, ठीक है। किसी ने बोला क्या sir assessee must be the person, answer is yes. All assessees are person, but all person are not assessee. So all assessees are person, but all persons are not assessee. Next class कब होने वाली है? मंडे को होने वाली है। तो अब अपन मंडे को मिलेंगे। Today was your introductory lecture और मंडे से है वो हम टैक्स कैलकुलेट करना सीखेंगे इंडिविजुअल के लिए, एचयूएफ के लिए, AOP, BOI, company, partnership, firm, वो हम पढ़ने वाले हैं करके, ठीक है। Thanks a lot people, it's enough for today from my side. See you on the Monday. सिर्फ जितना आपको पढ़ाया है, जो मैंने आपको 2 पेज बोले हैं, उतना आप एक बार रिवाइज करके आइए और मंडे से फिर हम आगे पढ़ने वाले हैं। थैंक्स अ लॉट, आज के लिए इतना बहुत है।